रीवा में खुले बोर्वेल में बालक के गिरने की घटना के बाद खंडवा जिला परसासन भी एक्षन में आ गया है। खंडवा HDM ने निर्देश जारी कर लोगों को चेतावनी दी है कि वे अपने बोर्वेल खुले ना रखें वरना ऐसे लोगों के खिलाप सक्ती से कारवाई की जाएगी। इसके लिए बाकाइदा जिला परसासन ने टीम भी बनाई है जो एसी जगाहों पर नजर रखेगी और अगर खुले में बोर्वेल मिलते हैं तो इनके मालिकों के खिलाप सक्त कारवाई की जाएगी। खंडवा SDM बजरंग बहद्दूर सिंग ने जानकारी देते हुए कहा कि इस संबन में सासन के निर्देश हैं कि खुले में कोई भी वेक्ती बोर्वेल ना छोड़े। जिसने भी बोर्वेल की खुदाई कराई है उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वे उसे ढख कर रखे या सुरक्षित रखें। ताकि किसी भी प्रकार के कोई बच्चे या कोई जानवर उसके चपेट में ना आएं। तो ये हम जो है इसको सतत रूप से निग्रानी कराते हैं और मैंने इस संबन में अपने अधिनास्त कर्मचारियों को अधिगारियों को बोल रखा है कि वे इसकी जानकारी ले और कि व्यक्ति बोर्वेल को खुला छोड़ेगा तो उसके विरुत्य निमा नुसार कानूनी कारवाई की जाएगी